हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में आपको बताने जा रहे हैं कि intraday trading के लिए पांच बेस्ट इंडिकेटर्स कौन-कौन से हैं, top 5 indicators for intraday trading, और इन सारे इंडिकेटर्स का आप इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं वो सब मैं आपको इस वीडियो में डिटेल से बताने जा रहा हूं। और इन सारे इंडिकेटर्स को यूज करते हुए आप अपने इंट्राडे ट्रेड को प्रॉफिटेबल बना सकते हैं। आप आसानी से intraday trading में अपना ट्रेड सेटअप तैयार कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कि इन सारे इंडिकेटर्स को हम कैसे यूज करेंगे और ये सारे इंडिकेटर्स हैं कौन-कौन से जिसके बेसिस पे हम आसानी से intraday trading कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम चार्ट पे आ गए और चार्ट पे यहाँ पे अगर हम फर्स्ट इंडिकेटर्स की बात करें तो फर्स्ट इंडिकेटर जो यहाँ पे हमें ऐड करना है वो है आपका ऑन बैलेंस वॉल्यूम। और ये काफ़ी हद तक आपके वॉल्यूम को भी डिनोट करता है, वॉल्यूम के साथ प्राइस कैसे मूव करता है उसको ये डिनोट करता है और इसको हम लोग शॉर्ट में ओ वी भी बोलते हैं। और आपका जो भी ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म आप यूज़ करते हैं उसमें आसानी से अवेलेबल है, आप इसको ऐड कर सकते हैं। ये हमें क्या बताता है, ये हमें मार्केट के मोमेंटम को आइडेंटिफाई करने में हेल्प करता है और साथ ही साथ ये भी बताता है कि कब मार्केट में स्मार्ट मनी का एंट्री हुआ है, यानी कब मार्केट में बिग प्लेयर्स और जो प्रोफेशनल ट्रेडर्स हैं वो मार्केट में कब एंट्री कर रहे हैं उसका इंडिकेशन थोड़ा बहुत हमें इसके जरिए मिल जाता है। और जब हम ये चीज़ आइडेंटिफाई कर लेते हैं तो intraday trading में हम मोमेंटम को फाइंड करते हुए उस पर ट्रेड करते हुए प्रॉफिट बना सकते हैं। फिर प्रॉफिट बनाना ज़्यादा मुश्किल नहीं होता है। इंट्राडे में मोमेंटम किस तरफ है वही फाइंड करना थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है, उसमें हमें ऑन बैलेंस वॉल्यूम इंडिकेटर बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। अब इसका इस्तेमाल हम ट्रेडिंग में कैसे करेंगे, जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं प्राइस ने यहाँ पे आपका लो बनाया, दूसरा लो आपका यहाँ पे फॉर्म किया है, सेम टाइम पे यहाँ पे कहाँ पे लो बना है देख सकते हैं कि यहाँ पे लो बना है और इसके सामने यहाँ पे आपका लो बना है। तो इन दोनों को ज्वाइन करते हुए हम ट्रेंड लाइन ड्रॉ करेंगे और यहाँ पे भी हम इस तरीके से ट्रेंड लाइन ड्रॉ करेंगे। उसके बाद देखिए यहाँ पे भी लाइन जो है इसको ब्रेक करके नीचे जा रहा है, यानी इसका डायरेक्शन जो है आपका नीचे साइड की तरफ है और यहाँ पे भी जो प्राइस का डायरेक्शन है वो नीचे साइड की तरफ है, यानी प्राइस नीचे जा रहा है और साथ ही साथ वॉल्यूम की तरफ से भी यहाँ पे सपोर्ट मिल रहा है। और हमने दोनों में सिर्फ एक चीज किया, ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया। तो हम क्या करेंगे, इसी पॉइंट के आसपास हम अपना सेल साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट करेंगे। ये जो पॉइंट है मेरा एसएल के रूप में काम करेगा, एसएल छोटा सा है। टारगेट प्राइस की अगर हम बात करें तो फर्स्ट टारगेट प्राइस हमारा ये हो जाएगा, सेकंड टारगेट प्राइस की बात करें तो हमारा ये हो जाएगा। तो देख सकते हैं अच्छा खासा गिरावट दिखाया और हमारा टारगेट वन जिसको हम टी वन बोल देते हैं और टारगेट टू टी टू दोनों को इसने हिट कर दिया है। तो इस तरीके से आप ऑन बैलेंस इंडिकेटर का यूज करते हुए यहाँ पे ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। यहाँ पे अगर हम दूसरे इंडिकेटर्स की बात करें तो वो आता है आपका वीवैप।
वीवैप का इस्तेमाल करना ज़्यादा कोई डिफिकल्ट नहीं है, यहाँ पे भी हम आसानी से इसके बेसिस पे ट्रेड ले सकते हैं। और ये हमें क्या बताता है, ये हमें जनरली बताता है कि कब मार्केट आपका ओवरबॉट है और कब मार्केट आपका ओवरसोल्ड है, यानी कब बायर्स में स्ट्रेंथ है और कब हमें सेलर्स में स्ट्रेंथ देखने को मिल रहा है। इसके जरिए हम आसानी से फाइंड कर सकते हैं। और जब बायर्स में स्ट्रेंथ हो तो हम बाय साइड की तरफ ट्रेड लेके प्रॉफिट बना सकते हैं, और जब सेलर्स में स्ट्रेंथ दिखे तो हम सेल साइड की तरफ जाके प्रॉफिट बना सकते हैं। तो यहाँ पे भी आपको सिंपल सा फॉर्मूला अप्लाई करना है कि जब भी प्राइस वीवैप को क्रॉस करके ऊपर निकले और एट द सेम टाइम हम ऑन बैलेंस वॉल्यूम हमेशा रखेंगे अपने साथ। और यहाँ पे भी हम देखेंगे कि प्राइस के साथ साथ इसका भी डायरेक्शन अपसाइड की तरफ होना चाहिए। यहाँ पे अगर हम नीचे आए तो देख सकते हैं इसका भी डायरेक्शन अपसाइड की तरफ है। तो हम यहीं पे क्या करेंगे, बाई साइड की तरफ यहाँ पे हम क्लियर कट एंट्री लेंगे। ये पॉइंट मेरा एसएल के रूप में काम करेगा। पहला टारगेट ये हो जाएगा, दूसरा टारगेट आप प्रीवियस स्विंग हाई के बेसिस पे ले सकते हैं, या नहीं तो इसके बाद आप ट्रेलिंग एसएल का भी इस्तेमाल करते हुए अपना प्रॉफिट बुकिंग का काम कर सकते हैं। तो वीवैप इंडिकेटर काफ़ी आसानी से आप यूज़ कर सकते हैं और बहुत सारे इंट्राडे ट्रेडर इसका इस्तेमाल करते हैं। तो कोई भी इंडिकेटर को आपको अकेला इस्तेमाल नहीं करना, आपको हमेशा ऑन बैलेंस वॉल्यूम का मदद लेना, या नहीं तो आप चाहो तो जनरल वॉल्यूम का भी आप मदद ले सकते हो, लेकिन ये ज़्यादा क्लियर कट आपको पिक्चर बता देगा। उसके बाद हम नेक्स्ट इंडिकेटर की बात करें तो वहाँ पे हम नेक्स्ट इंडिकेटर ऐड करना चाहेंगे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज और डबल एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज। इन दो इंडिकेटर के बारे में हमने ऑलरेडी डिस्कस कर रखा है, आपको इसके बारे में इंफॉर्मेशन होगा ही। अब यहाँ पे हमने क्या किया, जो डबल एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है जिसको हम डी ई एम ए बोलते हैं, ये आपका 9 डेज का है, और जो आपको एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है ये आपका है 20 डेज का। और जो ग्रीन वाला लाइन है वो आपका डबल एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है, और जो व्हाइट वाला लाइन है वो आपका एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है 20 डेज का। अब इसका इस्तेमाल हम intraday trading में कैसे करेंगे, तो जब आपका double exponential moving average exponential moving average को ब्रेक करके ऊपर निकलेगा, बाई करेंगे, यानी सिंपल तरीके से इसको आपको ग्रीन कलर में रख लेना और इसको आपको व्हाइट कलर, यहाँ पे भी देख सकते हैं। जब ग्रीन कलर लाइन व्हाइट को क्रॉस करके ऊपर निकलेगा, जैसे यहाँ पे हमें देखने को मिला है, तो यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ आसानी से पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं। ये मेरा एसएल के रूप में काम करेगा। फिर हम इसी टारगेट प्राइस के लिए आसानी से जा सकते हैं। उसके बाद देखिए, जब ग्रीन लाइन व्हाइट को क्रॉस करके नीचे आएगा तो यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, सेल साइड की तरफ भी पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं। ये पॉइंट एसएल के रूप में काम करेगा और फिर हम और ज़्यादा गिरावट के लिए जा सकते हैं। इंट्राडे ट्रेड इसके बेसिस पे आसानी से ले सकते हैं। और हम जो सिर्फ ऑन बैलेंस वॉल्यूम के बेसिस पे ट्रेड ले रहे थे उसमें हमारा जो एंट्री बनवा था लगभग इसके आसपास बनवा था, लेकिन यहाँ पे अगर हम मूविंग एवरेज को ऐड कर देते हैं, एक्सपोनेंशियल वाला 20 पीरियड का और डबल एक्सपोनेंशियल 9 पीरियड वाला, इसके साथ साथ अगर हम ऑन बैलेंस वॉल्यूम का इस्तेमाल करते हैं तो यहाँ पे हम और अर्ली यहाँ पे हम एंट्री ले रहे हैं सेल साइड की तरफ, यानी जो ब्रेकडाउन है उसको हम काफ़ी अर्ली प्रेडिक्ट कर पा रहे हैं based on double exponential moving average और ऑन बैलेंस वॉल्यूम।
और यहाँ पे हमें देखना है इसके बाद क्या ऑन बैलेंस वॉल्यूम का भी डायरेक्शन नीचे साइड की तरफ है, तो इसके बाद अगर आप देखेंगे तो इसका भी डायरेक्शन नीचे साइड की तरफ है, तो हमें वॉल्यूम की तरफ से सपोर्ट मिल रहा है प्राइस को, तो यहाँ पे हम आसानी से सेल साइड की तरफ जाके प्रॉफिट बना सकते हैं। इस तरीके से आप इसके बेसिस पे ट्रेड ले सकते हैं। यहाँ पे भी देखिए ग्रीन व्हाइट को क्रॉस करके ऊपर निकला, यहाँ पे भी हम बाय साइड की तरफ पोजीशंस ले सकते हैं। ये जो पॉइंट है ये मेरा एसएल के रूप में काम करता हुआ दिख जाएगा। तो इस तरीके से आप मूविंग एवरेज को यूज करते हुए intraday ट्रेड कर सकते हैं, intraday ट्रेड को प्रॉफिटेबल बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको एक और चीज बताना चाहूंगा कि अगर आप टेक्निकल एनालिसिस सीखना चाहते हैं फ्रॉम बेसिक टू एडवांस, तो इसके लिए हमने एक कोर्स डिजाइन किया है, वो काफ़ी कम प्राइस पे आपके सामने अवेलेबल हो जाएगा। उसके लिए आपको हमारा मोबाइल ऐप डाउनलोड करना होगा। मोबाइल ऐप डाउनलोड करके आप हमारा कोर्स जरूर देख लीजिए टेक्निकल एनालिसिस वाला। वहाँ पे आपको सारे इंडिकेटर्स के बारे में डिटेल से स्टडी किया गया, बताया गया, और इसको स्टडी करने के बाद आप एक इंडिपेंडेंट ट्रेडर के रूप में काम कर सकते हैं। आप खुद से अपना ट्रेडिंग स्ट्रेटजी फॉर्म कर सकते हैं और इन सब इंडिकेटर के बेसिस पे मल्टीपल ट्रेडिंग स्ट्रेटजी बताया गया। साथ ही साथ आप वहाँ पे फ्यूचर ऑप्शंस के लिए भी कोर्स को इनरोल कर सकते हैं, आप कैंडलस्टिक को सीख सकते हैं और पूरा मार्केट को भी आप समझ सकते हैं फ्रॉम बेसिक टू एडवांस। तो एक बार आप हमारा मोबाइल ऐप डाउनलोड करके जरूर कोर्स को देखिए, अगर आपको कोर्स सही लगता है तो आप उसको इनरोल कर सकते हैं। सो, यहाँ पे हम आगे बढ़ते हैं और अब हम नेक्स्ट इंडिकेटर्स के ऊपर देखना चाहेंगे जिसके बेसिस पर हम intraday trading कर सकते हैं, और वो है आपका सुपर ट्रेंड। यहाँ पे हम इसको बंद कर देते हैं। तो सुपर ट्रेंड का इस्तेमाल हम कैसे कर सकते हैं वो काफ़ी सिंपल है। ये आपको बाय और सेल सिग्नल देता है, लेकिन आपको ध्यान रखना है कि कभी भी सुपर ट्रेंड का इस्तेमाल हमें सिंगल नहीं करना है। इसके बेसिस पे हमें वॉल्यूम को लेना, चाहे आप ऑन वॉल्यूम वॉल्यूम ले लें या फिर जनरल वॉल्यूम ले लो या फिर आरएसआई या मैकडी कुछ भी यूज कर लो, इसका इस्तेमाल सिंगल नहीं करना, ये चीज़ आपको समझना है, क्योंकि ये कई बार आपको फॉल्स सिग्नल देता है। सिंगल इस्तेमाल करोगे तो आप ट्रैप में फंस सकते हो और ये आपको रेडीमेड सिग्नल जनरेट करके देता है। जैसे यहाँ पे हम बाई करते हैं, देख सकते हैं ऑलरेडी यहीं पे बाई कॉल जनरेट कर दिया, हमें सेल साइड की तरफ जाना था, यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे सेल कॉल जनरेट करके ये हमें दे दिया। अब बीच बीच में यहाँ पे देखिए हमें बाई साइड की तरफ कॉल जनरेट करके दिया, लेकिन यहाँ पे हम ऑन बैलेंस वॉल्यूम को देखेंगे, इसका डायरेक्शन नीचे साइड की तरफ ही बना हुआ है। तो डायरेक्शन नीचे साइड की तरफ बना हुआ, बाई कॉल आया तो इसको क्या करेंगे हम अवॉइड करेंगे, इसके बेसिस पे नहीं जाएंगे। तो ऐसे ही अगर आप डबल इंडिकेटर यूज करेंगे तो कुछ जो फॉल्स सिग्नल आता है आप उसको आसानी से फिल्टर कर सकते हैं। और यहाँ पे डाउन ट्रेंड कंटिन्यू है तो इस डाउन ट्रेंड को हम कंटिन्यू करेंगे और इससे हम प्रॉफिट बना सकते हैं। और इसी तरीके से आप यहाँ पे ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं सुपर ट्रेंड इंडिकेटर को यूज करके, और इसका बहुत सारे इंट्राडे ट्रेडर यूज भी करते हैं अपने ट्रेड को प्रॉफिटेबल बनाने के लिए। तो यहाँ पे हम एक और, और लास्ट इंडिकेटर का इस्तेमाल करने जा रहे हैं, वो है आपका सीपीआर। सबसे पहले हम सुपर ट्रेंड को यहाँ पे बंद कर देते हैं। अब सीपीआर क्या है, ये है आपका सेंट्रल पाइवट रेंज। अब इसका इस्तेमाल भी लोग intraday trading में करते हैं। अब इसका इस्तेमाल कैसे करते हैं चलिए वो समझ लेते हैं। और ये भी हमें मार्केट के ट्रेंड को आइडेंटिफाई करने में हेल्प करता है कि मार्केट में अभी आपका अप ट्रेंड है या फिर डाउन ट्रेंड है, इसको आइडेंटिफाई करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। और अगर आप सही तरीके से ट्रेंड को आइडेंटिफाई कर लेते हैं और सिर्फ आपको intraday trading में ट्रेंड को फॉलो करना, आप ट्रेंड को फॉलो करते हुए ट्रेड को प्रॉफिटेबल बना सकते हैं। तो इस इंडिकेटर का इस्तेमाल हम कैसे करेंगे, यहाँ पे आपको तीन लाइन दिख रहा होगा, ऊपर में आपको रेड, बीच में व्हाइट, नीचे ग्रीन। जब प्राइस आपका ग्रीन लाइन को ब्रेक करके नीचे आएगा और हम वॉल्यूम चेक करेंगे, वॉल्यूम की तरफ से हमें यहाँ पे कंफर्मेशन मिल रहा है कि प्राइस नीचे जा रहा है, तो यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ जाएंगे। और जब प्राइस आपका ऊपर वाला जो ग्रीन लाइन है उसको ब्रेक करके ऊपर निकलता है और वॉल्यूम से हमें सपोर्ट मिलता है, तो हम बाई साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट करेंगे। जैसे हम सारे में कर रहे थे, यहाँ पे भी देख सकते हैं, इसके बेसिस पे भी यहाँ पे हमें बाई कॉल मिला क्योंकि ये ऊपर वाले ग्रीन लाइन को ब्रेक करके ऊपर निकला और यहाँ पे वॉल्यूम की तरफ से भी सपोर्ट मिलता हुआ दिख रहा, तो यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं क्या हुआ, ये जो रेड लाइन है नीचे वाला, इसको क्रॉस करके नीचे आया और यहाँ पे वॉल्यूम की तरफ से भी सपोर्ट मिलता हुआ दिख रहा है, तो यहाँ पे हम इसी पॉइंट के करीब हम सेल साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट करेंगे। इस पॉइंट को ऐसा रख सकते हैं या फिर यहाँ पे इस पॉइंट को भी आप स्टॉप लॉस के रूप में ट्रीट कर सकते हैं। और यहाँ पे भी देख सकते हैं, यहाँ पे भी क्या हुआ, इसको क्रॉस करके ये ऊपर निकला है, लेकिन यहाँ पे जो वॉल्यूम है वो उतना हद तक हमें सपोर्ट नहीं कर रहा है, ये यहाँ पे फ्लैट इंडिकेशंस दे रहा है। तो यहाँ पे प्राइस ऊपर जरूर गया, लेकिन यहाँ पे हम थोड़ा सा इसको अवॉइड करना ज़्यादा प्रेफर करेंगे, क्योंकि इस तरह के ट्रेड अगर आप लेते हैं तो आप आगे आने वाले टाइम में ट्रैप में फंस सकते हैं। कई बार आप प्रॉफिट अपॉर्चुनिटी मिस कर देंगे, लेकिन आप यहाँ पे काफ़ी हद तक ये आपको ट्रैप में फंसा सकता है, मल्टीपल टाइम्स ये आपको ट्रैप में फंसाएगा। एक दो बार आपको लगेगा कि हमने गलती किया, लेकिन ये आपको काफ़ी हद तक ट्रैप में फंसाने की कोशिश करेगा। इसलिए जब भी हमें कहीं पे भी बाई सिग्नल या सेल सिग्नल मिलता है, वॉल्यूम से कंफर्मेशन लिए बिना हम कोई भी ट्रेड इनिशिएट नहीं करेंगे। सो उम्मीद करते हैं जो पांच इंडिकेटर्स मैंने आपको बताया उसका इस्तेमाल intraday trading में कैसे करना वो आप समझ गए होंगे, और इस पांच इंडिकेटर का इस्तेमाल आप कर सकते हैं। अब पांचों को एक साथ भी नहीं करना, आप दो या तीन इंडिकेटर को एक साथ इस्तेमाल कर सकते हैं। सो उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि जब भी अपना नेक्स्ट वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए और आप वीडियो को मिस ना करें। सो that's all friends, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।